नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त दीपक कुमार आ गया एक और वीडियो लेकर आप सबके सामने। दोस्तों आज हम बात करने आए हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर। वो टॉपिक है पीएसयू का ऑफिसर की नौकरी अच्छी होती है या असिस्टेंट AE जो स्टेट गवर्नमेंट के अंदर होता है उसकी नौकरी अच्छी होती है। दोनों में अच्छा नौकरी कौन सा है? अच्छा इन the sense अच्छी Salary, अच्छा काम, अच्छा जीवन मिलना, अच्छा लाइफस्टाइल मिलना और बिल्कुल कम प्रेशर में काम करना और कम काम करना, इसको अच्छा लाइफ कहते हो आप? जी नहीं, लाइफ अच्छी हर तरह की हो सकती है। किसी को काम करना ज़्यादा पसंद है, किसी को काम कम पसंद है, किसी को बहुत सिंपल लाइफ जीनी है, किसी को बहुत लेविश लाइफस्टाइल पसंद है कि बिल्कुल एकदम ऑडी में घूमे, किसी को घर में अच्छा लगता है कि हाँ सिंपल लाइफ जिए। तो सबके ऊपर डिपेंड करता है कि कैसी आपको लाइफ चाहिए। तो आज कुछ पैरामीटर्स में लेके आऊँ जिसके बेस पे आप डिसाइड कर सकते हो कि कौन सा आपके लिए बेटर होगा। नौकरी दोनों बहुत अच्छी है, बहुत मतलब बहुत अच्छी है। अगर गवर्नमेंट जॉब एस्पिरेंट है आपको पता होगा कि दोनों नौकरी बहुत Salary देती है, बहुत अच्छी लाइफ देती है। तो आपको डिसाइड करना है कि आपको कौन से वाले में जाना है। तो मैं क्राइटेरिया बताऊंगा आपको जिसके बेस पे आप डिसीजन ले सकते हो अपने करियर के लिए कि आपके लिए बेटर कौन सा होगा। ठीक है, तो पहला बात करते हैं दोस्तों कि रोल कौन सा होता है। असिस्टेंट AE एक गजेटेड रोल है, जबकि पीएसयू ऑफिसर एक नॉन गजेटेड रोल है, आपको पता है। ठीक है, दूसरा बात करें अगर Salary की, तो आपको पता है कि पीएसयू की Salary कोई मैच नहीं कर सकता, तो पीएसयू की Salary ज़्यादा है, असिस्टेंट AE की Salary हमेशा कम ही रहेगी पीएसयू वालों से। मैं इन हैंड की बात कर रहा हूँ और जो ऑफिशियल तरीके से कमाते हैं उसकी बात कर रहा हूँ मैं। ठीक है, मैं करप्शन की इन्वॉल्वमेंट नहीं कर रहा हूँ इसके अंदर। पीएसयू की Salary हमेशा ज़्यादा अच्छी रहेंगी क्योंकि बहुत सारे अलाउंसेस वगैरह उनको मिलते हैं, बहुत सारे इन हैंड मिलते हैं। जितनी Salary उसको मिल जाती है उतने तो मतलब किसी और को मिलना मुश्किल है। ठीक है, अब तीसरा बात करते हैं कि ट्रांसफर्स कैसे होते हैं आपके। और ट्रांसफ़र के बेस पे बात करें तो चांसेस ऑफ ट्रांसफ़र जो पीएसयू के अंदर बहुत ज़्यादा है। आपको पता है कि हर एक पीएसयू के अंदर 3 साल 4 साल में ट्रांसफ़र होते रहते हैं। बहुत कम पीएसयू हैं ऐसी जिसमें ट्रांसफ़र में 7 8 8 साल 9 साल 10 साल लग जाता है। जैसे एनएलसी वगैरह है जिसके अंदर ट्रांसफ़र होने में 8 से 10 साल लग जाते हैं। बट बाकी पीएसयू जो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन हो गया, हर 3 से 4 साल में मूव कर देती है आपको कहीं और। तो ट्रांसफ़र ज़्यादा होता है पीएसयूज़ में, बट state AE में ट्रांसफ़र्स बहुत कम होते हैं क्योंकि आप किसी स्टेट के अंदर पोस्टेड होते हो। अगर आपने झारखंड गवर्नमेंट के अंदर अगर काम कर रहे हो, बिहार गवर्नमेंट, हरियाणा गवर्नमेंट के अंदर काम कर रहे हो आप स्टेट गवर्नमेंट के अंदर, तो आपकी पोस्टिंग उसी स्टेट के अंदर ही होगी ना। उसी स्टेट के किसी और जिले में जाओगे, फिर कहीं और चले जाओगे, पोस्टिंग आपकी उसी स्टेट के अंदर मूव हो सकती है। तो चांसेस यहाँ पे ट्रांसफ़र के बहुत कम होते हैं। आप कंटिन्यू एक ही जगह पे बहुत लंबे समय तक काम कर सकते हो। और अगर आपके अच्छे पॉलिटिकल कनेक्शन हैं तो फिर आप तो ट्रांसफ़र भी आपके नहीं होंगे। स्टेट गवर्नमेंट में पता है आपको पॉलिटिकल इंटरफेरेंस थोड़ी बहुत होती है वहाँ पे, थोड़ी बहुत क्या बहुत ज़्यादा होती है कह सकते हैं। तो वहाँ पे ट्रांसफ़र रुकवा सकता है इंसान खुद का, अगर उसकी पहचान अच्छी है, पकड़ अच्छी है इसकी पॉलिटिक्स में तो। ठीक है, ये हो गया।
Power की बात करें तो अगर आप PSU की बात करें तो Power नेग्लिजिबल है। जब तक आप बहुत अपस्ट्रीम पोजीशन पे नहीं चले जाते, बहुत अप पोजीशन पे नहीं चले जाते, आप बहुत DGM वगैरह बन जाते हो, जनरल मैनेजर बन जाते हो, डायरेक्टर बन जाते हो, तब जाके आपकी थोड़ी सी पावर पकड़ आती है। लेकिन असिस्टेंट AE entry level पे ही बहुत पावर रखता है वो। आप उनकी, अगर आपने किसी असिस्टेंट AE से मिले होंगे आप, आपको पता होगा कितनी अथॉरिटी उसकी बात में ही लगती है, वो बहुत दम से बात करता है। लेकिन PSU में काम करने वाला इंजीनियर जस्ट एम्प्लॉय है वो एक कंपनी का, उसके जैसे 50 और काम कर रहे हैं वहाँ पे, तो उसकी उतनी खास पावर नहीं होती वहाँ पे कि वो खुद डिसीजन ले सकता है क्या करना नहीं करना। उसको जो आगे मैनेजमेंट से बोला जाता है उतना ही कर सकता है वो। लेकिन असिस्टेंट AE काफ़ी पावर रखता है अपने काम के लिए, ठीक है। अब बात करते हैं कि रिस्पेक्ट किसकी है ज़्यादा सोसाइटी के अंदर। तो रिस्पेक्ट किसी से मिलती है पता है आपको? जो भी रिस्पेक्ट किसी को मिलती है इंसान को ना, वो इस बेस पे मिलती है कि कितनी पावर अथॉरिटी होल्ड करते हो आप। कोई आपको इज्जत क्यों देगा? वो इज्जत इसलिए देता है क्योंकि आपके पास कुछ पावर अथॉरिटी है कुछ करने की, तब रिस्पेक्ट देते हैं इंसान उसको। तो असिस्टेंट AE में पावर भी रखता है वो, प्लस वो गैजेटेड भी है, तो उसकी रिस्पेक्ट ऑब्वियसली सोसाइटी में ज़्यादा है। PSU में ऐसा नहीं है। PSU में आप अच्छा पैसा कमा रहे हो, अच्छा अर्न कर रहे हो आप, बट कंट्रीब्यूटर्स इतने ज़्यादा नहीं हो, आप इतनी बड़ी अथॉरिटी नहीं रखते आप कि आप किसी के लिए कुछ कर सको, किसी को कुछ रोक सको। आप बहुत बड़े पावर नहीं होल्ड करते, इस वजह से आपकी रिस्पेक्ट इतनी ज़्यादा नहीं है। रिस्पेक्ट तो है क्योंकि आप सक्सेसफुल इंजीनियर हो तो रिस्पेक्ट तो होगी आपकी, but as compare to assistant ही थोड़ी कम होती है समाज की नज़र में देखा जाए तो। मैंने खुद ने देख रखा है क्योंकि मैं PSU में काम करता था पहले, तो मुझे पता है कि डिफरेंस कितनी है रिस्पेक्ट के दोनों लोगों में, ठीक है। ये मैं बात कर रहा हूँ, आप अगर मैं नहीं कह रहा कि आप जहाँ रह रहे हो वहाँ भी आप सेम चीज़ फील कर रहे होगे, क्योंकि अगर आप अर्बन सिटीज़ में जाएँ तो उनके लिए जॉब मतलब जॉब होती है, उनको नहीं पता चलता कि आप TCS में काम कर रहे हो या आप किसी गवर्नमेंट बॉडी में काम कर रहे हो। मुंबई में जो इंसान रह रहे हैं ना, उनके लिए नौकरी मतलब नौकरी है, किसमें अधिक पैसा आ रहा है उनको पैसे से मतलब है। बट मैं बात कर रहा हूँ जो मासेस की बात कर रहा हूँ मैं। अगर आप झारखंड, यूपी, बिहार, हरियाणा ऐसे राज्यों से रहने वाले हैं तो आपको पता होगा कि कितनी वैल्यू होती है गवर्नमेंट ऑफिसर की। तो state AE की वैल्यू हमेशा रिस्पेक्ट थोड़ी सी ज़्यादा होती है क्योंकि अथॉरिटी होल्ड करता है ना वो, इस वजह से, ठीक है। जो दूसरा पॉइंट आता है दोस्तों, पॉलिटिकल एक्सपोजर। तो आपको पता है असिस्टेंट AE के पास पॉलिटिकल एक्सपोजर बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि आप स्टेट गवर्नमेंट के अंदर काम कर रहे हो, जो भी प्रोजेक्ट्स पे लेते हो, जो भी कॉन्ट्रैक्ट्स पे काम कर रहे हो ना, आप अकेले नहीं डिसाइड कर सकते कि आपको क्या करना है। आपके सीनियर तक भी वो करते हैं जो उनको पॉलिटिकल दबाव में करना पड़ता है, वो सारे कुछ वो करते हैं। आपके सीनियर तक भी खुद से डिसीजन नहीं ले पाते वहाँ पे।
तो वहाँ पे पॉलिटिकल दबाव बहुत ज़्यादा होता है काम करने के लिए। आप क्या कॉन्ट्रैक्ट ले रहे हो, कितने पैसे का कॉन्ट्रैक्ट आ रहा है, आपको कितना पैसा मिलेगा लगाने के लिए, अगर आप उसमें हस्तक्षेप करोगे तो वो आपका मुंह बंद कर देंगे वो, क्योंकि ऊपर से चल रहा है वो चीज़। तो पॉलिटिकल एक्सपोजर में काम करना, पॉलिटिकल प्रेशर के अंदर काम करना पड़ेगा आपको अगर आप असिस्टेंट ए की पोस्ट पे जाते हो तो, ठीक है। क्योंकि आपके आजू बाजू वाले सारे ऊपर वाले सब वैसे के वैसे हैं, तो आप पे प्रेशर पड़ेगा अगर आप ज्वाइन करोगे वहाँ पे, तो आपको भी वो करना पड़ेगा जो वो कर रहे हैं। अगर वो नहीं, अगर जो वो कर रहे हैं अगर आप नहीं करोगे तो फिर परेशानी आपको होने वाली है, ठीक है। थोड़ा सा आपको टफ हो जाएगा आपके लिए वहाँ पे काम करना। ये असिस्टेंट ए की बात कर रहा हूँ मैं, बट पीएसयू ऑफिसर की बात करूँ मैं तो पीएसयू ऑफिसर की लाइफ सॉर्टेड है, जितना काम उतना पैसा, सीधी सी बात है। उसको नहीं मतलब दुनिया में क्या चल रहा नहीं चल रहा, उसको मतलब है कि मुझे जो टास्क दिया गया था मैंने कर लिया, काम खत्म। पॉलिटिकल एक्सपोजर जो है उसके अंदर, पॉलिटिकल इंटरफेरेंस जो है नेग्लिजिबल है, बिल्कुल बिल्कुल ना के बराबर। एक इंजीनियर जो किसी पीएसयू में काम कर रहा है उसको नहीं मतलब कि बाहर क्या हो रहा है दुनिया में, उसको किसी से कोई लेन देन नहीं है। उसको जो ड्यूटी उसके मैनेजर ने असाइन की है वो करके निकल जाएगा। उसका शिफ्ट खत्म होते ही उसके लिए दुनिया ख़त्म है, वो जाके सोएगा फिर, ठीक है। तो ऐसा होता है पीएसयू ऑफिसर का लाइफ। तो यहाँ पे थोड़ा वर्कलोड प्रेशर थोड़ा कम होता है पीएसयू के अंदर। असिस्टेंट ए के अंदर पॉलिटिकल प्रेशर ज़्यादा होता है, डिसीजन मेकिंग बहुत टफ हो जाता है यहाँ पे, तो इस वजह से थोड़ा सा टफ होता है काम करना यहाँ पे। काम ईजी है, डिसीजन मेकिंग टफ है असिस्टेंट ए के लिए, क्योंकि आपको जो भी डिसीजन लेना होता है वो आपके दबाव में लेना पड़ता है बहुत लोगों के। कई बार आप नहीं भी चाहते हो वो भी आपको करना पड़ेगा असिस्टेंट ए के अंदर, क्योंकि आपका कंट्रोल नहीं है वहाँ पे, क्योंकि आप समझ रहे हो ना, ऊपर से चल रहा है सब कुछ, वो वाला सीन है। पीएसयू का सॉर्टेड है, ठीक है। अब बात करते हैं हम यहाँ पे कि लाइफस्टाइल कैसे किसकी अच्छी है। तो लाइफस्टाइल देखा जाए ना, तो अगर आपको सिंपल लाइफस्टाइल चाहिए, बहुत सिंपल, लेविश की बात नहीं कर रहा मैं, लेविश लाइफस्टाइल आपको चाहिए अगर, तो आपको पीएसयू ज्वाइन करना पड़ता है। क्योंकि अगर मान लो असिस्टेंट यही पैसा कमाता भी है ना, क्योंकि पॉलिटिकल एक्सपोजर ज़्यादा वहाँ पे है, तो पैसे कमाने के रास्ते वहाँ बहुत तरीके से बन जाते हैं। आप समझते हो मैं क्या बोल रहा हूँ, आप समझ रहे हो कि मैं क्या बता रहा हूँ आपको। तो पैसे वो कमा लेता है इस तरीके से वो, बट उसको दिखा नहीं पाता, क्योंकि वो अगर वो दिखाएगा तो फंस जाएगा ना वो। अगर वो उतना पैसा वो दिखा दे जितना उसने कमा रखा है तो फंस जाएगा वो, उसके ऊपर इंक्वायरी बैठ जाएगी कि एक असिस्टेंट इंजीनियर जिसके पास इतनी Salary उसको देते हैं, वो इतना का मेंटेनेंस कैसे कर रहा है वो, तो वहाँ पे फंस जाता है। थोड़ा सा असिस्टेंट ए वाले में थोड़ा सा ये सीन है, लाइफस्टाइल वो उतनी अच्छी नहीं जी पाता जितना उसके पास पैसे होते हैं, ठीक है। लेकिन पीएसयू ऑफिसर जितने उसको पैसे देता है कंपनी ना, उतनी अच्छी लाइफ वो जी पाता है। वजह यह है क्योंकि उसके पैसे बिल्कुल वाइट हैं, कोई इशू नहीं है उसके अंदर। कंपनी उसको लिख लिख के रसीद पे काट काट के दे रही है कि 1,70,000 तुम्हें इसके दे रहे हैं, 1.5 लाख तुम्हें इसके दे रहे हैं। तो उसके पास हर एक चीज़ का हिसाब किताब होता है, उस पैसे को बिल्कुल तरीके से खर्च करता है। तो आप अगर कभी जाओ ना, कभी आपको मौका मिले तो दोनों ऑफिसर के घर में जाके देखना आप, एक ऑफिसर असिस्टेंट एक के घर में जाओगे ना, लाइफ बहुत आपको नॉर्मल मिलेगा, वो खुश खुशहाल होते हैं, पैसे अच्छे होते हैं उसके पास, बट लाइफ स्टाइल बहुत नॉर्मल होती है उनकी, ठीक है। लेकिन अगर आप पीएसयू की बात करें तो आपको देख के लग जाएगा कि इसके पास पैसा अच्छा खासा है, दिखता है पैसा उसका, उसका पैसा आपको बाहर दिखता है, क्योंकि वो चीज़ों पर खर्च कर रहा है, वो अपने लिए सारी सुख सुविधाएं खरीद के रखा उन्होंने, घर पे सारी सुविधाएं उन्होंने ले रखी है। बट तो लाइफस्टाइल दोनों की बहुत डिफरेंट है, अच्छी और बुरी नहीं है, दोनों डिफरेंट है। एक बहुत सिंपल सादी लाइफ जीते हैं और एक बहुत लाइफ स्टाइल जीते हैं, शहरों में घूमना, बाहर में घूमना, उस तरह का लाइफ उनका होता है। फॉरेन टूर जाना उनके लिए बहुत सिंपल होता है चीज़ें करना, क्योंकि वो पैसे अच्छे मिलते हैं उनको, तो वो चीज़ें कर पाते हैं वो और दिखा पाते हैं कि वो ट्रिप वगैरह कर रहे हैं। बट ये चीज़ें स्टेट ए में पॉसिबल नहीं हो पाता, बहुत सिंपल सादी लाइफ जीते हैं वो, ठीक है। तो लेकिन नौकरी दोनों दोनों बहुत अच्छी है, काम दोनों बहुत अच्छा है, पैसे दोनों में अच्छे मिलते हैं, Salary अच्छे मिलते हैं, ठीक है, सब कुछ पॉजिटिव है। नेगेटिव चीज़ें एक दो चीज़ें हैं जिसको हमें इग्नोर करना चाहिए। अगर हम एस्पिरेंट हैं, हम पढ़ाई कर रहे हैं, तो हमें नेगेटिव चीज़ों पे ध्यान नहीं देना चाहिए, ठीक है। तो ओवरऑल यही था। और बात की जाए तो अगर आप एस्पिरेंट हैं, तैयारी कर रहे हैं अभी आप, तो दोनों की तैयारी कर सकते हैं, दोनों आपके लिए एक अच्छा करियर मिल सकता है आपको लाइफ में, ठीक है। बट मैंने बता दिया आपको कि जैसी लाइफ चाहिए आपको, जैसा आपको काम चाहिए, उसी तरह से आप उस एग्ज़ाम की तरफ जाएँ आप। कि अगर आपको बिल्कुल कूल रिलैक्स लाइफ जीनी है तो बिल्कुल पीएसयू आपके लिए अच्छा नौकरी हो सकता है, जहाँ पे आपको कोई बर्डन नहीं होगा, अपनी ड्यूटी करेंगे आप, निकलेंगे। लेकिन अगर आपको थोड़ा सा है कि आपको पॉलिटिकल इंटरफेरेंस में काम कर सकते हो, दबाव में काम करना आपको आता है, तो फिर आप असिस्टेंट ही ज्वाइन कर सकते हो कि वहाँ पे दबाव में काम करना आपको आना चाहिए। तो इस बात के वहाँ पर थोड़े से अलग अलग लाइफ है बिल्कुल बिल्कुल उनकी, ठीक है। इस वीडियो को यहीं ख़त्म करता हूँ मैं। बातें बहुत सारी बताने की इसके अंदर होती हैं, बट मैं वही बताना चाहता हूँ जो आपको मोटिवेट करे इन चीज़ों के लिए, ताकि आप आगे बढ़ पाओ इस चीज़ के लिए। और अभी तैयारी कर रहे हो आप, मैं बात कर रहा हूँ अभी अपने एस्पिरेंट से जो कि तैयारी कर रहे हैं अभी, तो उनको सिर्फ वही बताना चाहता हूँ मैं जो उनको इंस्पायर करे इस चीज़ के काम करने के लिए, ठीक है। तो thank you very much इस वीडियो को यहाँ तक देखने के लिए। होपफुली आप इस वीडियो के जरिए आप डिसाइड कर पाएँ आप कि कौन सा आपके लिए बेटर होगा। और कोई भी क्वेश्चन आए आपको इस वीडियो को लेकर ना, तो आप कमेंट कर दीजिए, मैं आपका रिप्लाई करूँगा इस चीज़ पे, ताकि थोड़ा सा वो भी क्वेरी आपके क्लियर हो जाए, ठीक है। Thank you.